नमस्कार दोस्तों, मैं राजन तिवारी आप सभी लोगों का मेरे चैनल jyotish mantraa में हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप मुझसे और मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे दी गई सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए तथा साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आज से दो दिन बाद, यानी कि आज है तीस तारीख यानी थर्टी दिसंबर, और दो दिन बाद नया वर्ष शुरू होने वाला है। तो इसके उपलक्ष्य में आप सभी को एडवांस में नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसे ही नया वर्ष आने वाला होता है, हम सभी लोग उत्सुक रहते हैं हमारे नए साल में हमारे साथ क्या होने वाला है, यानी हम जानना चाहते हैं कि हमारी राशि में इस साल क्या पॉजिटिव है और क्या नेगेटिव है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए हम आपको पूरी बारह राशियों के बारे में बताएंगे कि आ-, आने वाला जो साल है यानी कि 2019 जो है वो आपकी राशि के अनुसार किस प्रकार का होगा, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा या भगवान न करे नुकसानदायक हो, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा या नहीं होगा। आज हम जिस राशि की बात करने वाले हैं वो है कन्या राशि। हम जो आपको राशिफल बताने वाले हैं उसके छः निम्न बिंदु होंगे, यानी कि हम जो राशिफल बताएंगे उसके कौन-कौन से बिंदु यानी किस बिंदु पर हम आपकी राशि को परखेंगे, ये पहले आपको बता देता हूँ। पहले हम बात करेंगे आपके स्वास्थ्य की, कि जो आने वाला साल है वो आपके स्वास्थ्य के हिसाब से किस प्रकार का रहेगा। फिर हम बात करेंगे धन और संपत्ति की, कि आप आने वाले साल में वेल्दी होंगे नहीं होंगे, इस प्रकार इस बात पे हम चर्चा करेंगे। फिर हम जानेंगे आपकी शिक्षा और करियर के बारे में कि आने वाला साल अगर आप स्टूडेंट हैं या आप आपने पढ़ाई कर ली है, आप कोई जॉब ढूंढ रहे हैं, तो आपका करियर कैसा होगा, शिक्षा आपकी कैसी होगी, इसके ऊपर हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे आपके व्यवसाय और नौकरी के ऊपर। आप एक नौकरी कर रहे हैं, आज आपका कोई व्यवसाय है, वो चलेगा कि नहीं चलेगा, चलेगा तो कितना चलेगा, इसके ऊपर हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे प्रेम की, क्या आपके घर में या आपके दोस्तों में या आप आपके किसी के साथ, आपके पार्टनर के साथ आपका प्रेम भाव रहेगा नहीं रहेगा, इसके ऊपर बात करेंगे। और मान लीजिए ये सभी चीज़ें आपके अनुकूल नहीं है तो ऐसे कौन से उपाय किए जाए जिससे कि आपके जो सारी स्थिति है वो आपके अनुकूल बन जाए, तो इसके, इसके लिए हम कुछ उपाय जानेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम स्वास्थ्य की। अगर स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो कन्या राशि वालों को यह वर्ष ठीक ठाक ही रहने वाला है। अगस्त के बाद ब्लड प्रेशर, मूत्र विकार तथा घुटनों के दर्द परेशान कर सकते हैं। माता-पिता के स्वास्थ्य को लेकर भी आप चिंतित हो सकते हैं। वर्ष के अंतिम दिनों में बृहस्पति शनि के साथ होंगे, जो आपकी सेहत के लिए ठीक नहीं है। विशेषकर मानसिक तौर पर आपकी चिंताएं बढ़ सकती है। बात करते हैं अब धन संपत्ति की। तो कन्या राशि वालों को इस वर्ष बकाया धन वापस मिलने के आसार हैं। सात मार्च के बाद धन खर्च होने के संकेत हैं।
30 मार्च को देवगुरु बृहस्पति सुख भाव में होंगे, जिसके कारण धन हानि होने के योग बनेंगे। हो सकता है आपको कर्ज भी लेना पड़े। 11 अगस्त के बाद बृहस्पति के मार्गी होने से नाम, शोहरत व पैसा पाने के लिहाज से ये बहुत अच्छा समय होगा। बात करते हैं शिक्षा और करियर की। तो कन्या राशि वालों को इस वर्ष शिक्षा के मामले में कुछ ज़्यादा ही मेहनत करनी होगी। आपके कामकाज पर वरिष्ठ अधिकारियों की नज़र रहेगी। अगर आप मेहनत और लगन से अपने कार्य करेंगे तो आपको मेहनत का फल अवश्य मिलेगा। इस साल आप अपने करियर में एक नया मुकाम हासिल कर सकते हैं। जून के महीने में शिक्षा या करियर के क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिल सकती है। हो सकता है आपको कोई पुरस्कार भी मिल जाए। अब बात करते हैं व्यवसाय और नौकरी की। तो कन्या राशि वालों को इस वर्ष शनि की अड़ैया का प्रभाव रहेगा। मार्च अप्रैल में इस क्षेत्र में एक बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। इस वर्ष आपको व्यावसायिक क्षेत्र में बड़े कार्य के लिए पूंजी जुटाने में अच्छी सफलता मिलेगी। राजनीति के क्षेत्र में भी सफलता मिल सकती है। अगर आप एक नौकरी पेशा इंसान हैं तो हो सकता है आपका ट्रांसफ़र किसी अनचाही जगह पर हो जाए। अब बात करते हैं प्रेम की। प्रेम के हिसाब से देखा जाए तो कन्या राशि वालों के लिए वर्ष के शुरुआती दिन संघर्ष भरे हो सकते हैं, लेकिन उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। आपका राशि स्वामी गुरु के साथ युति बनाएगा, जिससे आप में एक गजब का आकर्षण रहेगा, जिससे लोग आपसे स्वतः ही प्रभावित होंगे। आपके पार्टनर की सपोर्ट आपकी सफलता के लिए काफ़ी अहम भूमिका निभाएगी। तो अब बात कर लेते हैं कुछ उपायों की। तो कन्या राशि के सभी लोगों को चाहिए कि वो हनुमान जी की आराधना करें, शनिवार का व्रत करें, फलदार वृक्षों को लगाएं और अपने भाग्य में वृद्धि करने के लिए अपने दाहिने हाथ के लिटिल फिंगर में बुधवार को पन्ना धारण करें।
हमारे आने वाली वीडियो में आप बाकी बची 11 राशियों के बारे में जानेंगे। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।